Hello everyone, welcome back to this new another video. तो आज का ये वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं तुम्हारा step by step procedure for तुम्हारा ojee counseling। तो जैसा कि तुम्हारा ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे वोट दिए कि तुम्हारा वेब बेस्ड counseling का प्रोसेस डिटेल्स में डिस्कस करने वाले हैं, तो मैं आज ही ये वीडियो लेके आ गया कि तो मैं सोचा ये वीडियो अच्छे से पूरा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बता दूँ जो कि तुमको counseling में हेल्प होगा, ठीक है। तो ये वीडियो में मैं पूरा step by process, step by step process discuss करने वाला हूँ। तुम्हारा रजिस्ट्रेशन से लेकर choice filling, तुम्हारा सीट अलॉटमेंट तक लग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सब डिस्कस करने वाला हूँ एक ही वीडियो में। तो वीडियो को पूरा अच्छे से देखिए, तभी आपको समझ आएगा कैसे आपको choice filling और करने से अच्छा से अच्छा कॉलेज और अच्छे से अच्छा ब्रांच मिल सकता है और कैसे तुम्हारा अलॉटमेंट आएगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कैसे होगा। वीडियो को लास्ट तक देखिए, अच्छे से देखिए और कुछ भी डाउट आता है तो Telegram ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हो, इंस्टा में कमेंट कर सकते हो, ठीक है। तो बिना देरी किए चले शुरू करते हैं। तुम्हारा जो फर्स्ट स्टेप क्या रहेगा, the step by step procedure for web based counselling, जो कि जिस बच्चे ने jee main रैंक होल्डर्स, अभी जो तुम्हारा counseling चल रहा है ओनली जो बच्चे jee main दिए थे वो ओनली अप्लाई कर सकते हैं अभी, और तुम्हारा ojee के लिए अभी नहीं आया है, ओनली jee main स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है। तो jee main में जो बच्चे दिए थे rank holders, like they are apply can in the course like B Tech, B plan, B Arch, B pharm, B cat, ठीक है। तो आपका प्रोसीजर क्या रहेगा, तुम्हारा फर्स्ट प्रोसीजर है रजिस्ट्रेशन। वो रजिस्ट्रेशन के क्लिक करने के बाद ही तुम्हारा एक आएगा न्यू रजिस्ट्रेशन और ऑलरेडी साइन इन, तो दो ही आएगा। अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर किए हो तो साइन इन पे क्लिक करना, अगर नहीं किए हो तो न्यू रजिस्ट्रेशन में क्लिक करना, ठीक है। तो न्यू रजिस्ट्रेशन क्लिक करने के बाद तुम्हारा उधर कुछ डिटेल्स सबमिट करने के लिए मांगेगा, मतलब तुम्हारा जो रैंक कार्ड का application number, date of birth और एक कैप्चा फिल करना पड़ेगा। तो वो फिल करने के बाद ही तुम्हारा आ जाएगा डायरेक्ट, तुम jee main भरने के टाइम जो जो डिटेल्स भरे थे वो डिटेल्स ऑटोमेटिक ही आ जाएगा, ठीक है। तो वो आपको भरने नहीं पड़ेगा, ओनली आपको उसके बाद फोर हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का एक counseling फ़ी डिपॉजिट करना पड़ेगा, ठीक है। ये हो गया रजिस्ट्रेशन प्रोसेस का सेकेंड स्टेप, ठीक है। स्टेप थ्री है तुम्हारा, आ, तुम कौन सी डोमिसाइल, तुम्हारा डोमिसाइल क्या है प्रोफाइल का और तुम्हारा कैटेगरी क्या है वो मांगेगा। द मोस्ट इम्पोर्टेंट, इधर आप अगर उड़ीसा स्टेट से बिलोंग करते हो तो उड़ीसा स्टेट भरना, क्योंकि तुम्हारा जो S G S G S quota मिलेगा, ठीक है, अगर रिजर्वेशन मिलेगा, अगर नहीं देते हो तो रिजर्वेशन कट जाएगा। ये पूरा इंपॉर्टेंट से ध्यान दीजिए, ठीक है। तो ये उड़ीसा स्टेट भरने के बाद, अगर आप उड़ीसा स्टेट बिलोंग करते हो तो उड़ीसा स्टेट भरने के बाद उसके बाद आएगा तुम्हारा कैटेगरी रिजर्वेशन। अगर आप एस सी और एस टी और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी को बिलोंग करते हो तो आप ये इनमें से जो भी है उसको भर दीजिए। उसके बाद जो तुम्हारा और एक कैटेगरी आएगा, जैसा कि तुम्हारा S G S, green card, physically challenged, ex serviceman, tuition fee waiver, ऐसा कुछ आएगा। अगर ये तुम इसमें से एक ही तुमको फिलअप करना पड़ेगा। अगर ग्रीन कार्ड हो तो ग्रीन कार्ड, फिजिकली चैलेंज हो तो फिजिकली चैलेंज, पीसी और एक्स सर्विसमैन हो तो ई एस और टी एफ डब्ल्यू, इसमें से एक ही को सिलेक्ट करना। एक ही सिलेक्ट करने के बाद तुम्हारा जो सेव एंड नेक्स्ट ऑप्शन आएगा, वो सेव और नेक्स्ट क्लिक करने के बाद तुम्हारा आ जाएगा नेक्स्ट पर, जिसमें तुमको क्वालिफिकेशन डिटेल्स मांगेगा। मतलब तुम्हारा अगर बीटेक के लिए अप्लाई कर रहे हो तो तुम्हारा ट्वेल्थ मांगेगा, और तुम्हारा डिप्लोमा अगर किए हो तो डिप्लोमा का मार्कशीट मांगेगा, उधर मार्कशीट और तुम्हारा उधर रोल नंबर देने से ही तुम्हारा मार्क ऑलरेडी आ जाएगा और उधर मार्कशीट अपलोड करने के लिए बोलेगा, ठीक है। तो ये है तुम्हारा स्टेप फोर। स्टेप फोर के बाद तुम्हारा आ जाएगा candidate has to fill contact information like permanent and correspondence address. तो तुम्हारा परमानेंट एंड कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस भरने पड़ेगा, तो तुम्हारा फिफ्थ स्टेप है, ठीक है। उसके बाद तुम्हारा आएगा फोर फिफ्टी तुम्हारा जो रजिस्ट्रेशन फीस, COUNSELING फीस जो कि नॉन रिफंडेबल है, वो भरना पड़ेगा। वो भरने के बाद ही तुम्हारा आ जाएगा CHOICE filling के लिए ऑप्शन। CHOICE filling कैसे करोगे, उधर लेफ्ट साइड में ही तुम्हारा एक CHOICE filling का ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक करके ही तुमको एक एक चॉइस भरना है। तो ये है तुम्हारा most important part of counselling, choice filling कैसे करते हो। CHOICE filling एक ध्यान से बच्चे सुन लो, CHOICE filling जो कि हायर ब्रांचेस और हायर कॉलेजेस में ब्रांचेस वो तुमको फास्ट देना है। मतलब जैसा हो गया VSSUT हो गया, सी ई टी हो गया, ये जो हायर कॉलेजेस है मतलब ज़्यादा से ज़्यादा कट ऑफ लेता है, तो उसको फास्ट में भरने के बाद ही उसमें उस कॉलेज के बाद उसमें जो हायर कट ऑफ ब्रांचेस है लाइक सी एस सी हो गया, आई टी हो गया, ई टी सी हो गया, तो इनको आगे भरना है। अगर ये सब में इंटरेस्टेड हो तो इन सब ब्रांच को आगे भरना है। उसके बाद जो थोड़ा लोअर कट ऑफ लेता है लाइक इलेक्ट्रिकल हो गया, मैकेनिकल हो गया, सिविल हो गया, तो उसको उसके बाद ही तुमको अकॉर्डिंगली भरना पड़ेगा, ठीक है। तो सबसे पहले तुम्हारा हायर पे जो कट ऑफ लेता है उस कॉलेज और हायर कट ऑफ लगा हुआ ब्रांच, ये भरने के बाद ही फास्ट, उसके बाद सेकंड तुम्हारा जो थोड़ा लोअर है, उसके बाद थोड़ा जिसमें तुम्हारा पूरा हंड्रेड परसेंट चांसेस है मिल जाने के बाद वो लास्ट में भरो, ठीक है। अगर फास्ट वाला हो जाए तो अगर तुम वो जो जिसमें हंड्रेड परसेंट चांसेस है तुम्हारा हो जाने का, अगर तुम फास्ट वो दे दे रहे हो तो उधर ही तुम्हारा हो जाएगा और जो ऊपर नहीं जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए तुमको फास्ट करना क्या करना पड़ेगा, जो higher branches, higher cut off वाला ब्रांचेस और हायर कट ऑफ वाला कॉलेज फास्ट तुमको भरना होगा। अगर तुम्हारा वो अच्छा से अच्छा ब्रांच आ गया तो बेनिफिट होगा, ठीक है। ऐसे ही तुमको CHOICE locking भरना पड़ेगा, सॉरी CHOICE filling भरना पड़ेगा। CHOICE filling भरने के बाद ही तुम्हारा एक ऑप्शन आएगा सेव एंड नेक्स्ट का, वो सेव एंड नेक्स्ट करने के बाद तुम्हारा मॉक रिजल्ट आएगा, वही दो तीन दिन के बाद मॉक रिजल्ट आ जाएगा। मॉक रिजल्ट आने के बाद वो तुम्हारा फाइनल रिजल्ट कुछ नहीं है, वो ओनली तुमको एक क्या सीट मिल सकता है वो अंदाज करके एक सीट दिया जाता है, इसलिए वो मॉक रिजल्ट आने के बाद, ठीक है, उसको वो तुम्हारा फाइनल रिजल्ट नहीं होगा। उसके बाद और एक राउंड आएगा, फास्ट राउंड अलॉटमेंट, जो कि फास्ट राउंड अलॉटमेंट आने के बाद ही तुमको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बोलेगा। इधर आप देख सकते हो जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बोलेगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद ही तुम्हारा जो टेन थाउजेंड फीस भरने के लिए बोलेगा, ठीक है। मैं इधर दिखाता हूँ, ये जो इधर देख सकते हो जो, जो सेवन वाला, ये जो सेवन वाला तुम्हारा अलॉटमेंट आ गया, मतलब फास्ट अलॉटमेंट आ गया, जो कि तुम्हारा उधर आएगा फ्रीज और फ्लॉट ऑप्शन करने के लिए। अगर वो ब्रांच और कॉलेज से तुमको पूरा हाँ श्योर हो गया, हाँ ये ब्रांच में लेकर पढ़ूंगा और ये कॉलेज में पढ़ूंगा, तो आपको फ्रीज ऑप्शन चूज़ करना है, मतलब आगे और मैं नहीं जाऊंगा, वो कॉलेज फिक्स किया जाए, ठीक है। उसके बाद फ्रीज करने के बाद तुम्हारा ten thousand rupees for general, five thousand rupees for S C और S T P C candidate के लिए। तो ये आपको जो काउंसलिंग फी भरना पड़ेगा, ये तुम्हारा क्या रिफंडेबल है। अगर तुम बाद में अगर चाहते हो हाँ मेरा आ, इधर OJEE में काउंसलिंग में मतलब पार्टिसिपेट नहीं करूँगा, मेरा कोई I Ts N I Ts हो गया, मैं उधर पढ़ूंगा, तो आपको ये रिफंड हो जाएगा, ठीक है। तो ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करने के बाद राउंड में ऐसे ही अगर आपको और अच्छा सीट आ गया तो उधर आप फ्लोट ऑप्शन चूज कर सकते हो। अगर वो सीट में भी अगर तुम हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हो तो वो फ्लोट ऑप्शन चूज कर सकते हो। उसके बाद जैसा कि फ्लोट ऑप्शन चूज करने के बाद अगर ऑलरेडी आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कर दिए हो सेकेंड राउंड तक, तो सेकेंड राउंड तक जैसा आप डॉक्यूमेंट वेरीफाई कर दिया हो, अभी आपको डॉक्यूमेंट कुछ देना नहीं पड़ेगा, ओनली फ्रीज और फ्लोट ऑप्शन चूज करना पड़ेगा, ठीक है। और तुम जो चॉइसेस में भी कुछ चेंज अगर चाहते हो तो चेंज कर सकते हो, ये तुम्हारा लास्ट राउंड तक रहेगा, ठीक है। तो उसके बाद ये जो सेकेंड राउंड के बाद और एक आएगा थर्ड राउंड, थर्ड राउंड में जो कॉलेज आएगा वो तुम्हारा फाइनल अलॉटमेंट है। उसके बाद और कुछ नहीं होगा, जो आया है उसमें एडमिशन लेना पड़ेगा, ठीक है। तो एडमिशन लेने के लिए तुम्हारा क्या आएगा, अलॉटमेंट लेटर आएगा, उसको तुमको जो कॉलेज के डेट आएगा, कॉलेज का अपना एक डेट आएगा, उसको फॉलो करके तुमको कॉलेज जाना पड़ेगा। तो उस लास्ट तक ये तो चॉइस हुआ तो तीन बहुत दिन के बाकी है, तो अभी तुमको क्या करना पड़ेगा, ओनली चॉइसेस अच्छे से भरो और चॉइस लॉक अभी मत करो। ये इंपॉर्टेंट बात है, चॉइस लॉक अभी मत करो, ओनली choice filling करते जाओ। तुम्हारा लास्ट राउंड तक वो तुम्हारा ऑटोमेटिक चॉइस लॉक हो जाएगा। अगर आप चॉइस लॉक नहीं करते हो भी, तुम्हारा जब उसको डेट आ जाएगा वो अपने आप ही लॉक हो जाएगा। तो आपको ये चॉइस लॉक का टेंशन मत लो, ठीक है। अभी आप ओनली choice filling पर ध्यान दो, कैसे अच्छे से अच्छा ब्रांच दोगे, और कट ऑफ वीडियो जाके देख सकते हो, प्लेलिस्ट में अवेलेबल है। तो उसके डिपेंड करके ही तुम्हारा अच्छे से अच्छा ब्रांच और कॉलेज दो। अभी ओनली choice filling पे ध्यान दो, ठीक है। तो ऐसा कुछ है तुम्हारा ojee का counseling का प्रोसेस, ठीक है। बहुत बच्चे बोल रहे थे प्रोसेस कैसे होगा, तो I think it will clear all your doubts. If any doubts will come then you can join in the Telegram group or you can message me in the Insta, which is available in the description. So I think this much needed for you. Uh, अगर कुछ भी डाउट आते तो कमेंट कर दो इधर, मैं अगले वीडियो में बना दूंगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।